Hello and Jai Hind student. Welcome once again to your own channel SirTarunRupani. And really really we were trying hard and sorry for being late, but yes, I am back with a bang and today the chapter is most demanded chapter. हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा था सर electrolysis एक बार फिर से करा दीजिए। हाँ, आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि ये सिर्फ एक्सक्लूसिव चैनल है ICSE स्टूडेंट्स का, और यहां पर आपको हर एक सब्जेक्ट का एवरी सब्जेक्ट लेसन एक्सप्लेनेशन आपको मिलने वाला है। बस आपको करना क्या होता है, अगर आपको लगता है कि ये चैप्टर आपको नहीं समझ में आ रहा है, बस आप उस चैप्टर का नाम लिखिए। हाँ, वो सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है, history, civics, geography, maths, physics, chemistry, कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है, इवन हिंदी इंग्लिश भी हो सकता है। आप चैप्टर का नाम लिखिए, जो भी चैप्टर आप समझना चाहते हैं, चैप्टर का नाम, चाहे वो सब्जेक्ट कोई भी हो, चैप्टर का नाम लिखिए और आगे लिख दीजिए बाय sir tarun rupani. हाँ, और उसको यूट्यूब पे सर्च कर दीजिए, चैप्टर कोई भी हो सकता है। जी मैं कह रहा हूं, चैप्टर कोई भी हो सकता है, किसी सब्जेक्ट का भी हो सकता है। आपको हिस्ट्री में पढ़ना है, let's say first world war, आप टाइप करिए क्या, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, और आगे लिख दीजिए बाय, मेरे पास आगे यहां दिखाने के लिए ठीक नहीं लगेगा, यहां पे क्लीन दिखेगा आपको, बस आगे लिख दीजिए बाय sir tarun rupani. बस इतना करना है। कहां पर? यूट्यूब सर्च पे इतना कर दीजिएगा, आपको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर पे लेसन मिल जाएगा। आप ऐसा किसी भी सब्जेक्ट में कर सकते हैं। मैंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हिस्ट्री का एग्जांपल दिया, आप ज्योग्राफी करिए, सिविक्स करिए, केमिस्ट्री करिए, बायोलॉजी करिए, हर एक सब्जेक्ट में बना हुआ है। पर यह जो वीडियो है वो एक्सक्लूसिव वीडियो है, लाइव वीडियो है। दोबारा किस पर है? आज हम करने जा रहे हैं केमिस्ट्री पे electrolysis. इलेक्ट्रो, यस, इलेक्ट्रो मतलब होता है करंट का इस्तेमाल करना, करंट का इस्तेमाल करना, और लिसिस का मतलब होता है सेपरेट करना। तो फ्लो ऑफ करंट से क्या करना है? सेपरेशन करना है। तो एक केमिकल चेंज ले आना है इलेक्ट्रिसिटी की मदद से, इसका नाम है electrolysis. तो चलिए समझते हैं कैसे आएगा। और ये चैप्टर पूरा, ये चैप्टर पढ़ लिया आपने पूरा, इसके बाद कहीं आपको ना पढ़ने की ना नोट्स खोलने की जरूरत होगी। जितना मैं करा रहा हूं, जितना डिटेल्ड में मैं करा दे रहा हूं, ये एक्सक्लूसिवली यस आपके लिए है, मेरे सुपरस्टार्स के लिए। टेंथ के बैच का नाम मैंने रखा हुआ है सुपरस्टार्स। अगर आप नए हैं तो you are very very late, but yes, never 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 loss में नहीं है अभी आप।
चलिए स्टार्ट करते हैं, कुछ बेसिक चीज से स्टार्ट करते हैं। आयनिक कंपाउंड हम लोग जानते हैं, मेटल और नॉन मेटल से बने कंपाउंड्स को हम लोग कहते हैं आयनिक कंपाउंड्स, जो मेटल और नॉन मेटल से मिलके बना हुआ है। जी एग्जांपल दे देता हूं, सोडियम क्लोराइड। सोडियम आपका मेटल है और क्लोरीन आपका नॉन मेटल है, तो ऐसे कंपाउंड्स को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोवेलेंट या आयनिक कंपाउंड। और इसमें क्या होता है, मेटल जो हिस्सा होता है, मेटल हिस्से का मेरा एग्जांपल है सोडियम, मेरे एग्जांपल में है सोडियम मेटल वाला पार्ट। जो मेटल वाला पार्ट क्या करता है, वो डोनेट इलेक्ट्रॉन करता है, ये इलेक्ट्रॉन लूज करता है, डोनेट करता है। और जबकि नॉन मेटल वाला हिस्सा जो है, जैसे मेरे एग्जांपल में क्लोरीन, वो क्या करता है, एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन करता है। ठीक सुन रहे हैं आप, एक्सेप्ट, क्लोरीन क्या करेगा, एक्सेप्ट, देखिए प्लस में कर रहा है इलेक्ट्रॉन, और ये क्या कर रहा है, लूज कर रहा है इलेक्ट्रॉन। समझ गए? इसीलिए तो मेटल्स हमेशा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, क्योंकि वो अपना नेगेटिव चार्ज लूज करते हैं, और जबकि नॉन मेटल्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज गेन करते हैं। तो आ रहा है वर्ड वापस, electrolysis. इलेक्ट्रो मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन करना या करंट होना, और लिसिस मतलब सेपरेट करना। तो इलेक्ट्रिसिटी के पैसेज से क्या करना, किसी को सेपरेट कर देना। समझ गए? एक ऐसा केमिकल, यस, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें केमिकल क्या हो, अगर फ्यूज्ड स्टेट में हो, फ्यूज्ड मतलब होता है मॉल्टन स्टेट में, पिघला हुआ, क्या चीज, पिघल जाना। जब आप किसी को एक्सेसिवली हीट करोगे ना, वो पिघल जाएगा, या उसका पानी में एक्वस सोल्यूशन के स्टेट में हो, तब वो क्या करेगा, केमिकल चेंज करेगा, केमिकल चेंज करेगा, हम लोग इसको कहेंगे वो electrolysis कर रहा है। हाँ, इसी पे आज हमारा पूरा चैप्टर है। अब electrolysis में क्या होता है, देखिए electrolysis में उसके अंदर एक केमिकल चेंज आता है, और वह केमिकल चेंज कौन ले आ रहा होता है, करंट ला रही होती है, बिजली ला रही होती है। So chemical change by electrical change. आइए नेक्स्ट बढ़ते हैं कि इसके लिए क्या-क्या चीजों की जरूरत पड़ती है, कहां कर सकते हैं, क्या हाथ में कर लेंगे क्या, या घर के ही किसी पॉट में केमिकल चेंज करके दिखा देंगे? नहीं नहीं नहीं, बहुत रिस्की होगा। इसके लिए एक पर्टिकुलर डिवाइस है, नाम है इलेक्ट्रोलिटिक सेल या वोल्टामीटर। कैसा होता है ये सेल? ये सेल ग्लास से बना होता है जिसमें दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं और electrolyte होता है। एक एग्जांपल के रूप में मैं आपको यहां अभी आपको दिखा देता हूं कैसा दिखेगा आपको। ये रहा एक ग्लास का बीकर होगा, ये रहा ग्लास का बीकर, इसमें एक लिक्विड भरा होगा, यस, एक ऐसा सॉलिड फिर से सुन लीजिए, एक ऐसा सॉलिड जो एक्वस स्टेट में या लिक्विड स्टेट में करंट पास करे उसे कहते हैं electrolyte. तो यहां पर होगा electrolyte. जैसे एग्जांपल देता हूं, आपके घर का नमक, हाँ सच में आपका जो सोडियम क्लोराइड, जो घर का नमक है, जो सादा नमक जिसको मैं और आप खाने में खाते हैं, सोडियम क्लोराइड खाते हैं, मालूम है ना? तो सोडियम क्लोराइड को पानी में मिला दो, बन जाएगा तुम्हारा क्या, electrolyte बन जाएगा। तो ये रहा आपका एक ग्लास का बीकर, ये रहा इसके अंदर electrolyte, और यहां रखा है दो प्लेट, एक पॉजिटिव प्लेट एक नेगेटिव प्लेट। अगर आपको याद करने में दिक्कत आ रही है कि पॉजिटिव और नेगेटिव कौन सा है, तो A N O D E, देखिए इसमें एड मिलेगा लिखा हुआ, क्या लिखा मिलेगा, एड। तो जो प्लेट क्या है, positive terminal of the battery से कनेक्टेड होगी, किससे, पॉजिटिव साइड से, वो anode होगी, ठीक है, ये पॉजिटिव प्लेट होगी और anode ए डी, एड से पहचान जाओगे, अब याद कर लोगे, anode में एड लिखा है। और जो जो सेल, यस याद रखिएगा ये सारा टेक प्लेस करता है कौन सा, डीसी सेल में, एसी में ये पॉसिबल नहीं है। जब भी आप electrolysis करेंगे तो इसके लिए डीसी डायरेक्ट करंट का इस्तेमाल करेंगे, अल्टरनेटिव करंट सर उसका क्या मतलब होता है, जो बैटरी करंट देती है वो डायरेक्ट करंट होती है, जो बिजली आपके घर में आ रही है जिससे आपका फैन चल रहा है, आपका एसी चल रहा है, वो एसी करंट है। ध्यान दीजिएगा, अल्टरनेटिंग करंट है, ठीक है, उसमें direction of flow of current regularly change होता रहता है। डायरेक्ट करंट में क्या होता है, flow of current one direction में होता है, इसीलिए आपको डीसी करंट का इस्तेमाल करना है। तो आपका दूसरा टर्मिनल जो नेगेटिव टर्मिनल है, नेगेटिव माइनस साइन है, इसका नाम है cathode. तो आपको एक इलेक्ट्रोलिटिक सेल, एक वोल्ट मीटर में ये सब मिलेंगे, ध्यान दीजिएगा। और याद रखिएगा जब भी आप इलेक्ट्रोलिटिक सेल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो electrolyte, yes electrolyte major role play करता है। क्या करते हैं, जब ये करंट इसको मिलती है, यस जब इसमें करंट मिलती है तो electrolyte क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, ions में ब्रेक हो जाता है। क्योंकि electrolyte का मतलब ही है एक ऐसा लिक्विड जो क्या करे, करंट पा करके क्या हो जाए, ions में ब्रेक हो जाए। इसका मतलब समझ गए? अगर ions में ब्रेक नहीं होगा तो उसे क्या बोलेंगे? हाँ बताइए, क्या आप बता सकते हैं उसे क्या बोलेंगे? हाँ मैं वेट करूंगा आपके इस आंसर का। What is the liquid which do not produce ions, यहां which produce molecules called, क्या बोलेंगे उसको? Electrolyte बोलेंगे क्या? नहीं ना, तो उसका नाम क्या होगा? चलिए स्क्रीन पे मैंने आपके लिए एक, एक वोल्ट मीटर बना रखा है, यहां बड़ा सा देखिए, आप देख पा रहे होंगे आपको दो, यस दो प्लेट्स दिखाई दे रही हैं। ये रही anode जो कि पॉजिटिव प्लेट है। देखिए positive terminal of the battery से कनेक्टेड है, पॉजिटिव बैटरी के बड़ी वाली डंडी से, बड़ी डंडी पॉजिटिव डंडी होती है, छोटी वाली डंडी जो होती है, हाँ एक सिंगल को सेल कहते हैं, इस एक को सेल कहते हैं, और एक से अधिक बना दोगे तो सेल के कॉम्बिनेशन को कहते हैं बैटरी, ठीक है। तो डायरेक्ट करंट चाहिए आपको, तो आपने छोटे वाले से, यस सॉरी बड़े वाले डंडी से, यस इसको कहते हैं पॉजिटिव, इससे कनेक्ट किया anode को, ठीक है। और anode की तरफ क्या आते हैं, anode की तरफ anion चले आते हैं। anion कौन से चार्ज होते हैं, नेगेटिव चार्ज ions होते हैं। ध्यान दे दीजिएगा, negative charge ions are called as anions, ठीक है। जबकि cathode क्या होगा, cathode कौन सा प्लेट होगा, cathode negative terminal of the battery से कनेक्टेड होगा, छोटे वाले डंडी से कनेक्टेड है, दिखाई दे रहा होगा आपको, छोटी वाली डंडी से कनेक्टेड है, है ना, जो कि नेगेटिव को सिंबल करती है। देखा आपको, नेगेटिव से कनेक्टेड है। और यहां पर कौन से ions माइग्रेट करके चले आएंगे, कैटायंस, जो कि पॉजिटिव चार्ज, चार्ज ions होते हैं, क्योंकि आपको याद होगा unlike charges attract each other, याद है ना। तो उल्टा चार्ज पॉजिटिव नेगेटिव को अपनी तरफ ले आता है और नेगेटिव पॉजिटिव को अपनी तरफ ले आता है। आइए, तो ये रहा आपका कंसेप्ट ऑफ वोल्ट मीटर। इसकी हमें बहुत जरूरत पड़ने वाली है, थोड़ा ध्यान से मेरे सारे इस रूल्स को अप्लाई करिएगा। सबसे पहले आते हैं कि हम electrode में, यस electrode में किसका इस्तेमाल कर सकते हैं। electrode में आप ग्रेफाइट का यूज कर सकते हैं, मेटल रॉड का यूज कर सकते हैं। आपने दो electrode यूज किया था, cathode यूज किया था और anode यूज किया था। cathode को कहां यूज किया था, तो cathode को नेगेटिव टर्मिनल में यूज किया था। cathode में क्या है याद कर लीजिए, एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन। नेगेटिव तो नाम ही हो गया ना भाई, नेगेटिव का मतलब क्या होता है, जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। याद करिए इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज होता है। और anode क्या होता है, anode पॉजिटिव टर्मिनल होता है, क्योंकि मैंने कहा बैटरी के पॉजिटिव साइड से जुड़ा होता है, और यहां पे इलेक्ट्रॉन्स की हमेशा कमी होती है। इसके पास एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। याद रखिए नेगेटिव है, नेगेटिव मतलब नेगेटिव मतलब इलेक्ट्रॉन, याद कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी नेगेटिव होता है, याद रखिएगा, प्रोटॉन का पॉजिटिव होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है। तो इसके पास खूब सारे इलेक्ट्रॉन हैं, किसके पास, cathode के पास, क्योंकि वो नेगेटिव चार्ज है। अब दोनों में डिफरेंस देख लीजिए, तो anode positive terminal, cathode negative terminal. यहां पर anions माइग्रेट करके आ जाते हैं, यहां पर कहां से मच्छर आ गया, हम्म सॉरी, हम्म और यहां पे कैटायंस माइग्रेट करके चले आते हैं। anode में oxidation टेक प्लेस करता है, क्या करता है टेक प्लेस, प्लीज, anode में oxidation टेक प्लेस करता है और cathode में reduction. याद करेंगे, anode पॉजिटिव था, ये देखा आपने, इसमें नेगेटिव ions, एनायंस चले आते थे। पॉजिटिव टर्मिनल है बैटरी का, एनायंस इसमें चले आते हैं जो कि नेगेटिव चार्ज ions होते हैं, और यहां पर हमेशा क्या टेक प्लेस करता है, oxidation. cathode ठीक रिवर्स है, cathode खुद कहां पे होता है, negative terminal of the battery पे होता है। कैटायंस जो कि पॉजिटिव चार्ज ions होते हैं वो उसके पास चले आते हैं, माइग्रेट करके चले आते हैं, और खुद क्या करता है, reduction. क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं, कुछ और बात करते हैं। क्या कॉपर वायर, यस, जैसे एक कॉपर की तार है उसमें अगर करंट पास कर दें और एक electrolyte में करंट पास कर दें, दोनों में क्या अंतर होगा? हाँ, आपके घर में जो घर में बिजली की तारें लगी हुई है, क्या उसमें जो करंट आ रहा है उसमें कोई केमिकल चेंज हो रहा है क्या? मेरा जवाब होगा नहीं चेंज हो रहा है। हाँ, <laughs> जो उसमें जो करंट की वायर है, जो घर में बिजली के तार आ रहे हैं, देखिए पंखे चल रहे होंगे, आपके लाइट जल रही होगी आपके कमरे में, तो उसको वायर से ना, तार से ना क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन मिल रहा है। तो वो कॉपर वायर जो है आपकी, यस, वो मेटेलिक कंडक्टर है। जबकि इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर का एग्जांपल दे रहा हूं कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन, या मैंने अपने घर का एग्जांपल दिया था कि आपके घर में है सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड को पानी मिलाओ तो वो बन जाएगा क्या, इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर, क्योंकि वो लिक्विड स्टेट में है। ध्यान दीजिएगा, electrolyte क्या होता है, एक ऐसा सॉलिड, electrolyte क्या होता है, एक ऐसा solid which on adding into water, मतलब एक्वस सॉल्यूशन में करंट पास करने दे। जब वो पास करने देगा हम उसे कहेंगे electrolyte, और नहीं पास करने देगा, मैंने ये पूछा था, उसे कहेंगे नॉन electrolyte. शुगर का एग्जांपल ले लो भाई, चीनी को पानी में मिलाओ, ठीक है, शुगर को पानी में मिला दो और उसमें करंट पास करने की कोशिश करो, पास नहीं होगी, नॉन electrolyte. चलो अभी फिलहाल हमारा डिफरेंस है किसके बीच में, मेटेलिक कंडक्टर के बीच में और किसी इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर के बीच में क्या डिफरेंस है, आइए देखते हैं। मेटेलिक कंडक्टर की बात करते हैं। जब मेटेलिक कंडक्टर मतलब कोई भी मेटल, कोई भी मेटल हो सकता है। ज्यादातर मैंने कहा कॉपर एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, तो हमने कहा आम यूज में डेली लाइफ में हमारे घर में कॉपर की वायर से कॉपर की तार लगी हुई पूरे घर में कनेक्शन में, और यहां पे मैंने एग्जांपल दिया कॉपर सल्फेट का, सल्फेट का सॉल्यूशन ले लिया, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, यहां पे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, फ्लो कहां से कहां करते हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव जाते हैं, जबकि इसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते ही नहीं है, इसमें ions फ्लो करते हैं। क्या ions, पॉजिटिव और नेगेटिव ions फ्लो करते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें मेटल होता है, अलॉय हो सकता है, ठीक है, इसमें क्या होते हैं, सॉल्यूशन होता है। क्या होता है, एक्वस सॉल्यूशन हो सकता है, हाँ मॉल्टन स्टेट में भी हो सकते हैं, ठीक है, एक्वस सॉल्यूशन या मॉल्टन स्टेट, जिसको हम फ्यूज्ड स्टेट भी कहते हैं। यहां पर मेटल में, मेटल कंडक्टर्स में क्या होगा, ये सॉलिड स्टेट में या लिक्विड स्टेट में होते हैं, और ये मॉल्टन स्टेट में होते हैं, जिसको हमने कहा था पिघला देना, यस, इतना हीट कर देना कि वो खुद क्या हो जाए, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, और या तो आप उसमें पानी मिला दीजिए। जब भी एक्वस शब्द का इस्तेमाल होगा आपका मतलब होता है उसमें वाटर मिलाया गया, क्या उसमें, उस एक्वस सोल्यूशन, उस सोल्यूशन में पानी मिलाया गया। ये फिजिकल प्रोसेस है और ये केमिकल प्रोसेस है। फिजिकल प्रोसेस है, इसका मतलब है नया सब्सटेंस प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, it can be use again and again. और यहाँ पे क्या हो रहा है, केमिकल प्रोसेस है, इसका मतलब अ न्यू सब्सटेंस इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है, अ न्यू सब्सटेंस इज प्रोड्यूस्ड। अब आता है electrolyte. बहुत बार ये शब्द मैं यूज कर रहा था, electrolyte. तो electrolyte एक ऐसा कंपाउंड है जो या तो मॉल्टन स्टेट में या एक्वा स्टेट में करंट पास करने देगा। मैंने एग्जांपल दिया घर का नमक, सोडियम क्लोराइड। दूसरा एग्जांपल दिया कि जो पास नहीं करने देगा, मैंने कहा घर का चीनी। हाँ हाँ, घर का चीनी मतलब चीनी, शुगर। शुगर में एक पानी मिलाएंगे और उसमें करंट पास करने की कोशिश करेंगे, देखेंगे करंट पास नहीं हो रही है, तो शुगर क्या है, नॉन electrolyte है। और electrolyte है तो वो स्ट्रॉन्ग electrolyte है क्या? स्ट्रॉन्ग electrolyte होगा तो लार्ज अमाउंट ऑफ करंट को पास करने देगा। अच्छा electrolyte होगा तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे, ज्यादा सॉरी ज्यादा करंट फ्लो करेगी। अच्छा, स्ट्रॉन्ग electrolyte है तो इसका मतलब है कि वो जब ब्रेक हो रहा है तो ions में ब्रेक हो रहा है। जब वो डिसएसोसिएट हो रहा है, जब वो करंट पास होने से क्या हो रहा है, electrolysis से डिसोसिएट हो रहा है, तो ions पैदा कर रहा है, कंप्लीट ions पैदा कर रहा है। एग्जाम्पल दूं, हाँ, इसमें एग्जाम्पल कोई भी कोई भी एक्टिव मेटल का, मिनरल का एसिड ले सकते हो, जैसे सल्फ्यूरिक एसिड ले सकते हो, एच टू एस ओ फोर ले सकते हो, हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले सकते हो। ध्यान दीजिएगा, तो ये सब डाइल्यूट वाले होने चाहिए। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड, ये सब क्या है, स्ट्रॉन्ग electrolyte है, करंट बहुत ज्यादा पास करेंगे। जबकि weak में क्या होगा, इसमें very small amount of current will flow. Current pass करेगी, ये नहीं कह रहे करंट पास नहीं करेगी, पर करंट कम पास करेगी। ठीक है, क्यों कम पास करेगी करंट? क्योंकि इसमें ions भी पैदा होंगे और molecules भी पैदा होंगे। ये जब जब ब्रेकडाउन करेगा, करंट मिलने से, ये electrolysis करने से क्या होगा, ब्रेकडाउन करेगा ये भी, पर ब्रेकडाउन करते समय क्या करेगा, ions भी और molecules, और molecules कंडक्टर नहीं होते हैं, इसीलिए क्या होता है, ये बहुत अच्छा क्या करता है, करंट पास नहीं करने देता है। इसका एग्जांपल है नॉर्मल कोई ऑर्गेनिक एसिड इस्तेमाल कर लो, हाँ जैसे कार्बोनिक एसिड ले लो। कार्बोनिक एसिड तो आप पी भी लेते हो, याद है ना, कोल्ड ड्रिंक में पीते हो, काला मीठा पानी पीते हो ना, हाँ हाँ काला मीठा पानी मैंने बताया था, एसिटिक एसिड है ना, सिरके में डलता है ना, चाउमीन में डलता है तुम्हारे यहाँ ना, एसिटिक एसिड विनीगर में डलता है, तो ये रहा। तो ये weak एसिड्स हैं, स्ट्रॉन्ग electrolyte, हाँ weak एसिड्स क्या बनेंगे, weak electrolyte ही बन पाएंगे। अब नॉन electrolyte मैंने बता दिया, पास ही नहीं करने देंगे, अल्कोहल हो गया, ईथर हो गया, इवन प्योर वाटर हो गया, ठीक है। और डिफरेंस देखते हैं स्ट्रॉन्ग electrolyte और weak electrolyte के बीच में। सबसे पहला डिफरेंस है कि स्ट्रॉन्ग electrolyte, देखिए नाम दे दिया स्ट्रॉन्ग electrolyte. स्ट्रॉन्ग electrolyte इसका मतलब है करंट बहुत ज्यादा फ्लो करेगी, large amount of electricity flow करेगी। और यहां पे क्या है, weak electrolyte है, weak electrolyte है, इसका मतलब करंट इसमें कम फ्लो कर पाएगी, स्मॉल अमाउंट। इसका एग्जांपल मैंने क्या दिया, पहले ही मैंने इसका एग्जांपल दिया, एसिड्स दिया। कौन से एसिड, जैसे HCl acid हो गया, सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, ठीक है ना। बेस का एग्जांपल जानना चाहते हो तो एक स्ट्रॉन्ग बेस होता है NaOH, KOH, potassium hydroxide, sodium hydroxide. और weak का एग्जांपल अभी हम लोग ने पढ़ा था, weak का एग्जांपल देखा था weak एसिड्स, ठीक है, एसिटिक एसिड हम लोग ने पढ़ा, ठीक है, कार्बोनिक एसिड पढ़ा। तो ये सब क्या है, हाँ ऑक्सैलिक एसिड हो गया, ये सब क्या है, weak electrolyte है। ये लोग गुड कंडक्टर होंगे क्योंकि इनके पास करंट ज्यादा है। ये कंडक्टर तो है पर पुअर कंडक्टर है, करंट पास तो करेगा क्योंकि कम करंट पास करेगा। ये कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाएगा, यस कंप्लीट डिसोसिएट हो जाएगा, ये पार्शियल डिसोसिएट होगा, ये पूरा, यस जब ब्रेक होगा तो पूरा क्या निकलेंगे, ions निकलेंगे। इसमें थोड़े ions पैदा करेगा और थोड़े molecules पैदा करेगा। इसके ढेर सारे एग्जाम्पल, इसके ढेर सारे एग्जाम्पल। चलिए ions की बात करते हैं, क्या होता है ions? सर बहुत बार ions आ रहा है। तो जब हम क्या करते हैं, किसी केमिकल कंपाउंड को, हाँ किसी भी कंपाउंड को उसके मॉल्टन स्टेट में या उसके एक्वस सॉल्यूशन में ब्रेक कर देते हैं तो वो इलेक्ट्रिकली चार्ज एटम या ग्रुप ऑफ एटम पैदा करता है। फिर से किसी कंपाउंड को, किसी आयनिक कंपाउंड को मॉल्टन स्टेट में, मतलब पिघले हुए रूप में, या उसको पानी के सॉल्यूशन में क्या करते हैं, करंट पास कर देंगे तो वो ions में ब्रेक हो जाएगा। किसमें? ions में ब्रेक होगा और उन्हें हम कहते हैं, यस पॉजिटिव होगा तो हम उसे कहेंगे cation, और अगर नेगेटिव होगा तो हम उसे कहेंगे anion. ध्यान देंगे, cation cathode की तरफ चला जाएगा, हाँ सी सी की तरफ चला जाता है। ध्यान देंगे, cation खुद होता नेगेटिव है, सॉरी खुद होता पॉजिटिव है, क्या खुद होता पॉजिटिव है, पर कौन सी प्लेट की तरफ चला जाता है, नेगेटिव प्लेट की तरफ चला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली है आगे। हाँ इस लेसन की वीडियो में आगे इसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली है जब हम electrolysis करेंगे अलग-अलग कंपाउंड्स का, अलग-अलग आयनिक कंपाउंड्स का, तब इसका बहुत जरूरत पड़ेगा। फिर से बोल रहा हूं, जो पॉजिटिव, जो पॉजिटिव चार्ज ions हैं वो नेगेटिव प्लेट की तरफ जाते हैं और नेगेटिव चार्ज ions पॉजिटिव की तरफ जाते हैं। लॉजिक बहुत सिंपल सा है कि अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है cation और anion में डिफरेंस, फिर से कर रहा हूं, पॉजिटिव है नेगेटिव है, पॉजिटिव है तो इसीलिए cathode की तरफ जाते हैं, नेगेटिव है इसीलिए anode की तरफ जाते हैं। आगे जाके क्या होता है इनके साथ, जरा कीवर्ड देखिए क्या होता है। ये cation कोई मेटलिक आयन होता है, क्या मैं बोल रहा हूं, कोई मेटलिक आयन होता है, पॉजिटिव आयन होता है, समझ जाइए मेटलिक आयन होता है। तो मेटलिक ions क्या होते हैं, गेट रिड्यूस्ड, क्या बन जाते हैं, अपना ये जो पॉजिटिव ions को इलेक्ट्रॉन गेन करके रिड्यूस्ड हो जाते हैं। देखिए क्या हो गए, ध्यान से देखिए, यहां पे सोडियम क्या था, पॉजिटिव आयन था, इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद क्या हो गया, इक्विलिब्रियम की स्टेट में आ गया, सोडियम एटम बन गया। ठीक है, आयन से क्या बन गया, एटम बन गया, रिड्यूस्ड हो गया। ध्यान दिया आपने, क्या बन गया, न्यूट्रल हो गया, समझ गए। और यहां पे क्या होगा, इसका अपोजिट होगा, गेट ऑक्सीडाइज्ड। एनायंस कौन होते हैं, हमेशा नेगेटिव ions होते हैं। एग्जांपल दे रहा हूं क्लोरीन, Cl माइनस। अब ये क्या करेगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा। चाहे तो मैं यहां भी माइनस इलेक्ट्रॉन लिख सकता हूं और ऐसे भी लिख सकता हूं Cl प्लस इलेक्ट्रॉन। ठीक है, यहां पर एरो के बाद लिखा है तो देखिए क्या हो रहा है, ये अपना इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, लूज कर दे रहा है। यहां पे माइनस भी लिख सकता हूं, ठीक है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं क्लोरीन जो कि क्या है, नेगेटिव चार्ज है, क्योंकि मैंने बताया कि anion यूजुअली नॉन मेटल होते हैं। क्या, anion यूजुअली नॉन मेटल के ions होते हैं। तो क्लोरीन है माइनस इलेक्ट्रॉन, माइनस क्या इंडिकेट कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, इलेक्ट्रॉन इससे जा रहा है और क्या बन जा रहा है, ये क्लोरीन एटम बन जा रहा है। तो यहां भी ये न्यूट्रल बन जा रहा है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में आ जा रहा है, हम लोग इसको कहेंगे क्या, anion. अब याद रखेंगे। चलिए थोड़ा सा थ्योरी ऑफ इलेक्ट्रोलिटिक डिसएसोसिएशन समझ लेते हैं, क्योंकि ये थ्योरी पे बेस्ड है आगे हमारे सारे, हाँ ये जब हम डिसएसोसिएशन पढ़ेंगे सारे, सारा इसी पे बेस्ड है, इस थ्योरी पे। चलिए पहला पॉइंट इस थ्योरी का क्या है कि कोई भी electrolyte होगा तो वो तभी काम करेगा जब वो क्या होगा, सॉल्यूशन स्टेट में होगा। क्या चीज, सॉल्यूशन स्टेट में होगा। electrolyte वो सब्सटेंस है जो सॉल्यूशन स्टेट में हो, मॉल्टन हो चाहे एक्वस हो, सॉल्यूशन होना जरूरी है। ठीक है, पॉजिटिव चार्ज उसके अंदर cation होंगे, नेगेटिव चार्ज anion होंगे, जस्ट डिस्कस किया। ions उसमें क्या करते हैं, स्टेबल नहीं रहते हैं, ions मूव करते रहते हैं। कहां से कहां मूव करते हैं, within the, yes, ion move करते हैं विद इन दी electrolyte. जो भी उसके अंदर लिक्विड भरा था हमने उस इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर, याद होगा आपको, इस सेल के अंदर एक हमने लिक्विड भरा था, इस लिक्विड के अंदर वो क्या करते हैं, मूव करते हैं। और कितना वो ब्रेक डाउन करेंगे डिपेंड करेगा कितनी उसके अंदर क्या है, electrolyte है। क्या Electrolyte पे डिपेंड करेगा, एक्सटेंट ऑफ द electrolyte पे डिपेंड करेगा। कैटायंस और एनायंस ये दोनों हमेशा क्या बन जाएंगे, बाद में जाके न्यूट्रल बन जाएंगे। कभी भी क्या होगा, ये चार्ज पार्टिकल के रूप में हमेशा नहीं रहेंगे, अपना चार्जेस क्या करेंगे, ये cation anion दोनों आकर के न्यूट्रल बनेंगे ही बनेंगे। ध्यान दीजिएगा, they will always set up to become equilibrium, जैसे भी हमने ऊपर दिखाया। अभी एक बार फिर से दिखा देता हूं। यस, इसको ध्यान से देखिए, कैटायंस जो था, आप फिर से देखिए इसको, कैटायंस जो था वो क्या होगा, रिड्यूस्ड हो जाएगा और तब न्यूट्रल बन जाएगा। तो कैटायंस कौन था, मैंने बताया कि कोई मेटल आयन होगा पॉजिटिव और क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा, और इलेक्ट्रॉन गेन करते क्या हो जाएगा, मेटल का यस एटम बन जाएगा, मेटल न्यूट्रल बन जाएगा। जबकि anion क्या होगा, anion एक नॉन मेटल होगा, प्लीज ध्यान दीजिए, anion एक नॉन मेटल होगा और ये एक नेगेटिव चार्ज होगा। नतीजा क्या करेगा, ये अपने नेगेटिव चार्ज को लूज कर जाएगा। देखिए माइनस कर रहे हैं, माइनस मतलब क्या होता है, लूज कर रहा है, यहां प्लस कर रहे हैं तो गेन कर रहा था, तो इलेक्ट्रॉन लूज कर जाएगा और खुद क्या बन जाएगा, नॉन मेटल एटम बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन बन जाएगा, मतलब न्यूट्रल बन जाएगा, ना पॉजिटिव ना नेगेटिव। तो हर हाल में cation क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, और anion क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है। ध्यान देंगे, पर दोनों ही हर हाल में न्यूट्रल होने वाले हैं पक्का। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, और इस थ्योरी के आगे आता है, सबसे पहला आता है electrolysis ऑफ वाटर। अगर हम पानी को ब्रेक डाउन करने की कोशिश करें, क्या आपको बताना है, अगर आपने प्योर वाटर में करंट पास किया, बताइए क्या होगा, what will happen if current is pass, electric current is pass through pure water. आपको बताना है। हाँ, मैं वेट कर रहा हूं जब तक मैं आगे स्टार्ट करता हूं electrolysis. अरे बताओ भाई, अगर लाइव बैठे हो तो लाइव अभी बताओ, अगर बाद में रिकॉर्डेड देख रहे हो तो भी कोई बात नहीं है। कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर देना, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं कि मेरे सुपरस्टार्स कितना मुझ पे समझ पा रहे हैं। ठीक है, लेट अस सी, अभी हम आगे इसको करने वाले हैं। तो अगर हमको क्या करना है, वाटर में, यस, वाटर को क्या करना है, electrolysis करना है। तो वाटर अपने आप में क्या है, गुड कंडक्टर नहीं है। ठीक सुन रहे हैं आप, प्योर वाटर तो एकदम ही नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा, अ पिंच ऑफ सॉल्ट मिला दीजिए या थोड़ा एसिड मिला दीजिए। क्या करेंगे, सॉल्ट या एसिड मिला देंगे। देखिए एग्जाम्पल में आपको क्या दिखाई दे रहा है, आइए, मैंने सिंपल यस एक electrolysis आपको दिखाने की कोशिश की है। आपने दो यस, दो electrode ले लिए हैं, यस, दोनों प्लेटिनम के electrode हैं, ध्यान दीजिएगा प्लेटिनम के electrode हैं दोनों electrode में। एक है हमारा cathode, ध्यान दीजिए cathode को, cathode को कनेक्ट किया गया है किससे, cathode को negative terminal of the battery से कनेक्ट किया गया है। यहां से cathode निकल रहा है और ये यहां से कर देते हैं, इससे अच्छा यहां, यहां पर negative terminal of the battery से कनेक्ट कर रहे हैं। और जबकि anode ये रहा, anode ये वाला है आगे वाला, और इसको कनेक्ट कर दे रहे हैं positive terminal of the battery से। तो क्लियर हो गया, पॉजिटिव वाला anode होता है, नेगेटिव वाला cathode होता है। क्लियर हो गया। बीच में ही आपको दिख रहा होगा प्लेटिनम की रॉड्स दिखाई दे रही हैं दोनों में। अब आप यहां ध्यान दीजिए, जैसे ही करंट पास होने लगेगी ये वाटर में क्या होगा, डबल द वॉल्यूम, एक टेस्ट ट्यूब में गैस कलेक्ट होगी और एक टेस्ट ट्यूब में कम कलेक्ट होगी, तो एक में डबल कलेक्ट हो रही है H2 और O 1 टाइम्स। तो हम टेस्ट करेंगे कि कौन सी गैस कलेक्ट हो रही है, जिसमें double the volume of gas collect हो रही है वो होगा cathode. हाइड्रोजन कहां जाके कलेक्ट हो रहा है, cathode. सर cathode में क्यों हो रहा है, आइए इसको जाने। क्यों हमने बताया H2O, तो ये ब्रेक होगा तो H प्लस में ब्रेक होगा। प्लस कौन सा चार्ज होता है, प्लस कौन सा चार्ज होता है, cation. याद करिए प्लस चार्ज लिखा है, cation है। तो कैटायंस कहां चले जाते हैं, कैटायंस cathode की तरफ जाते हैं, इसीलिए ये तुमको कहां मिल रहा है, cathode की तरफ मिल रहा है। देखिए हाइड्रोजन cathode की तरफ है, ठीक है। और दूसरा ये बचा O, O माइनस, O माइनस कौन है, anion है, नेगेटिव चार्ज आयन है। नेगेटिव चार्ज आयन कहां चले जाते हैं, anode की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं। तो आपका anode है, मिल गया, क्लियर। अब टू इज टू वन से हम क्या करेंगे, टेस्ट कर पाएंगे कि इसमें हाइड्रोजन है कि ऑक्सीजन है। कैसे टेस्ट करेंगे? हाँ, टेस्ट ऑफ हाइड्रोजन मुझे बता सकते हो? मैं ऑक्सीजन का टेस्ट बता दूं? हाँ, ऑक्सीजन का टेस्ट बहुत आसान है। एक बर्निंग स्प्लिंटर ले आएंगे इस टेस्ट ट्यूब के बाहर, और बर्निंग स्प्लिंटर को जैसे इसके सामने रखेंगे तो वो और बर्न्स ब्राइटली करेगा, हो जाएगा टेस्ट कि ये ऑक्सीजन है। आपको बताना है हाइड्रोजन का टेस्ट। चलो देखते हैं आप में से कौन मुझे बताते हैं टेस्ट ऑफ हाइड्रोजन। हाँ, लाइव बैठे हो तो फटाफट तुरंत जवाब दे दो। रॉन्ग राइट कुछ नहीं होता है, होता है तो आपका कंसेप्ट। आइए क्या रिएक्शन टेक प्लेस करेगा, आपको रिएक्शन करने का तरीका दिखा देते हैं। तो हमने देखा कि रिएक्शन में पहले रिएक्शन करते हैं cathode में, तो वाटर, देखिए ध्यान से, वाटर क्या कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन पहले गेन कर रहा है cathode में, हाइड्रोजन गैस के रूप में रिलीज कर रहा है। आपने देखा था cathode में गैस निकल रही थी हाइड्रोजन, और क्या निकल रहा है, यस, और टू O H minus ions produce कर रहा है, ठीक है। क्या? Two O H minus ions release कर रहा है, नेगेटिव ions रिलीज कर रहा है। जबकि anode में क्या हो रहा है? anode में वाटर क्या कर रहा है? ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है और हाइड्रोजन का पॉजिटिव आयन और चार इलेक्ट्रॉन जनरेट कर रहा है। दिख रहा है? चार इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहा है? जनरेट कर रहा है, फोर ई माइनस, ठीक है। अब electrolysis कैसे ही करते हैं, तो मैंने पहले ही बताया था, कैटॉन सॉरी cation cathode की तरफ जाएगा और anion anode की तरफ जाएगा, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। याद ये भी देना है कि जितने इलेक्ट्रॉन्स कोई लूज करेगा उतना ही इक्वल वॉल्यूम ऑफ इलेक्ट्रॉन दूसरा कोई गेन भी करेगा। दोनों का नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए, कम ज्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि state of equilibrium is always attained. क्या चीज? State of equilibrium is always attained, ठीक है, यही उसका explanation दे रहे हैं इसमें। आगे एक बेसिक लॉ है जो अप्लाई होता है बार बार, वो है फैराडे लॉ ऑफ electrolysis, जिसमें कहा गया है कि mass of substance, mass of substance discharge, मतलब जो सब्सटेंस प्रोड्यूस हो रहा है, मेरे केस में हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो रही है और ऑक्सीजन गैस, ये जो दोनों गैस प्रोड्यूस हो रही है, जो दोनों जो गैस डिस्चार्ज हो रही है, इसका मास किस पे डिपेंड करता है? इलेक्ट्रिसिटी पे, ठीक है, किस पे? Quantity of electricity. Electrolyte पे ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी पड़ेगी तो ज्यादा प्रोड्यूस करेगा, कम इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी अर्थात हम कम करंट देंगे तो ये कम प्रोड्यूस होगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, करंट कौन सी यूज करनी है आपको? एसी करंट यूज नहीं करनी है, डीसी करंट यूज करनी है। मतलब घर में जो इन्वर्टर बैटरी लगी होती है या नॉर्मल बैटरी जो गाड़ियों के अंदर भी आजकल लगी हुई आ रही है ना, यस, हम उसकी बात कर रहे हैं, डीसी बैटरी की बात कर रहे हैं, डायरेक्ट करंट की बात कर रहे हैं। याद रखिएगा, एक electrolysis में दोनों एक साथ हो रहा है, reduction and oxidation, that is why it is called as a redox, क्योंकि reduction कहां हो रहा है? cathode में हो रहा है, और oxidation कहां हो रहा है? anode में हो रहा है, ठीक है। आइए अब क्वेश्चन आता है कि ये सब काम सॉलिड स्टेट में क्यों नहीं होता है? जो मॉल्टन स्टेट है या एक्वस स्टेट है उसमें तो electrolysis होता है, उसमें तो ions ब्रेक हो जाते हैं, ये सॉलिड स्टेट में क्यों नहीं होता है? तो सॉलिड स्टेट में करंट क्यों नहीं पास करती है? तो रीजन बहुत सिंपल सा है, सॉलिड जब स्टेट होगा तो उसके अंदर फ्री ions नहीं होंगे, ठीक है, जिसमें फ्री ions ही नहीं होंगे तो आयन ही क्या कर रहे थे? इस पूरे electrolysis में सबसे मेन रोल किसका है? cation और anion का, cation और anion का। जब cation anion ही नहीं है तो कहां से होगा, ठीक है ना, ions क्या होता है। अच्छा, सॉलिड स्टेट में क्या होता है? सॉलिड स्टेट में क्यों नहीं? हाँ, सॉलिड मतलब होता है घर का नमक, ठीक, अभी आपने उसमें पानी नहीं मिलाया है, सॉलिड स्टेट में घर का नमक जो है, हाँ देखा है ना घर का नमक व्हाइट व्हाइट जो, तो घर का जो नमक है जो जो कि सॉलिड स्टेट में है, अब उसमें करंट पास नहीं करेगी, उसमें करंट पास नहीं करेगी। सॉलिड स्टेट में क्यों नहीं पास करेगी? तो बस रीजन सिंपल सा दिया हुआ है कि वो सोडियम क्लोराइड है, मैं घर के नमक की बात कर रहा हूं फिर से, सोडियम क्लोराइड है, इसमें सोडियम और क्लोरीन के बीच में स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। पॉजिटिव और नेगेटिव फोर्स को अट्रैक्ट करने वाले फोर्सेस को कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। इनके बीच में एक बहुत स्ट्रॉन्ग है बॉन्ड है, क्या नाम है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इस सोडियम का क्लोरीन के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, ठीक है। नतीजा इसमें ions नहीं पैदा होते हैं। कब नहीं होते हैं? कब नहीं होने बोला होते हैं? सॉलिड स्टेट में। लिक्विड स्टेट में क्या होता है? ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड क्या होता है? टूट जाता है। समझ गया ना? तो सॉलिड स्टेट में पास नहीं करने देते हैं। जब ये फ्यूज्ड स्टेट में आते हैं, हाँ, जब ये फ्यूज्ड स्टेट में आते हैं या, या पानी के स्टेट में आते हैं, फ्यूज्ड में तो मैंने उसको पिघला दिया था, इतना हीट किया था कि वो मॉल्टन हो गया था, और या तो मैंने क्या किया, उसमें पानी मिला दिया, इसमें ions आ जाते हैं, ठीक है। और इसके ions क्या करते हैं? हेल्प करते हैं करंट को पास करने में, ठीक है। फिर से एग्जांपल दे रहा हूं, अगेन एग्जांपल है लेड ब्रोमाइड का। अगर लेड ब्रोमाइड को सॉलिड लेड ब्रोमाइड ले लोगे तो करंट पास नहीं करेगा। लेड ब्रोमाइड एक आयनिक कंपाउंड है, लेड और ब्रोमाइड, क्योंकि लेड है मेटल और ब्रोमीन क्या है? नॉन मेटल, तो मेटल और नॉन मेटल के कॉम्बिनेशन से बनता है आयनिक कंपाउंड। पर सॉलिड स्टेट में क्या होगा? करंट पास नहीं करेगा। सेम रीजन है, क्योंकि क्या होगा, ना लेड के ions पैदा होंगे ना ब्रोमाइन्स के ions माइग्रेट होंगे। सॉलिड स्टेट में स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड होगा जो उनको अलग नहीं होने देगा, ठीक है। ये रहा, ये रहा डायग्राम, आप देख रहे हैं लेड ब्रोमाइड दोनों के बीच में क्या है? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड है। आगे पर जैसे ही मैंने कहा इसको हीट कर दिया जाए, बहुत हीट कर दिया जाए तो क्या होगा? जब हम इसको हीट कर देंगे तो ions जो हैं लेड और ब्रोमीन के ions क्या करेंगे? काइनेटिक एनर्जी ले लेंगे, और इतनी काइनेटिक एनर्जी ले लेंगे, क्या चीज है, इतनी काइनेटिक एनर्जी ले लेंगे कि इसका जो बॉन्ड था, जो उसको जकड़े हुआ था, जो उसको रोके हुआ था, वो टूट जाएगा, खुल जाएगा इसका बॉन्ड। समझ गए? वो जो बंधन था उसका, ये बंधन आग तोड़ देगी। समझ गए? किसका बंधन? ये जो दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव ions का बंधन था, अट्रैक्शन था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स था, आग क्या करेगी? वो electric energy, yes, heat energy देगी, और इतनी हीट मिल जाएगी कि वो काइनेटिक एनर्जी की वजह से क्या हो जाएगा? वो टूट जाएगा। नतीजा क्या हो जाएगा? They will start moving freely, और जब वो मूव फ्रीली करेंगे तो बस ions बन जाएंगे, काम खत्म, करंट पास होना शुरू हो जाएगा। आ, करंट इसीलिए तो नहीं आ रही है भाई। करंट ना आने का कारण क्या है कि ions क्या कर रहे हैं, मूव नहीं कर पा रहे हैं। मूव क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि आपस में क्या है, बॉन्ड बना के बैठे हुए हैं। समझ गए? अब समझ गए ना? ये देखिए क्या हो रहा है, जरा इस डायग्राम के ऊपर देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा इस डायग्राम में क्या हो रहा है। जब जब एक्वस सोल्यूशन बनेगा उसका मतलब जब पानी मिला देंगे, भाई हीटिंग में तो मैंने एग्जांपल दे दिया कि हीटिंग में क्यों करंट पास कर रहा है, क्योंकि हीटिंग से एक स्ट्रॉन्ग काइनेटिक एनर्जी पैदा होगी और काइनेटिक एनर्जी उसके बॉन्ड को तोड़ देगी, ठीक है। पर मैंने कहा सॉल्यूशन स्टेट में क्यों पास हो जाता है, अब तो हीट नहीं दे रहे हैं ना भाई। लेड ब्रोमाइड को पानी में मिलाने पे भी वो ब्रेकडाउन हो रहा है। हीटिंग में तो चलिए सर आपने बता दिया कि बहुत हीट मिल गई, काइनेटिक एनर्जी पैदा हो गई, उसका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स टूट गया, पर ये पानी मिलाने से क्यों हो जाता है? तो आइए, पानी मिलाने से क्यों होता है? तो जैसे ही पानी मिलाते हैं तो स्लाइट पॉजिटिव, पानी मिलाते ही क्या होगा, slight positive charge on hydrogen atom, ठीक है। क्या होता है, स्लाइट पॉजिटिव, पानी H2O मिलाते हैं तो ये पानी क्या करता है, लेड ब्रोमाइड में मिलने के बाद H प्लस जो ions है, ये रहा H प्लस, ये जो हाइड्रोजन ions है क्या करता है, ये ब्रोमीन ions को, खुद पॉजिटिव होता है और ब्रोमीन याद होगा नेगेटिव होता है, ठीक है ना, इसको पुल करने लगता है, अपनी तरफ आकर्षित करने लगता है। कौन? ये हाइड्रोजन कहां से आया? पानी से आया, पानी से H2O। तो एक्वस सोल्यूशन में, पानी में H2O में H प्लस ions होगा, ये जो H प्लस ions हैं ये ब्रोमीन ions को अपनी तरफ खींचता है, और जबकि स्लाइट नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन का जो होता है वो लेड ions को अपनी तरफ, और ये जो O है जो कि खुद नेगेटिव चार्ज होगा वो क्या करता है, वो ब्रोमीन ions को, सॉरी लेड ions को अपनी तरफ खींचता है। क्यों? खुद नेगेटिव है और ब्रोमीन कौन सा है, पॉजिटिव है, समझ गए? तो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों एक दूसरे को क्या करने लगते हैं, यस, खींचने लगते हैं। और इनके बीच में क्या हो जाता है, इनका जो अट्रैक्शन का फोर्स था, इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड जो था, वो टूट जाता है। और इस बार तोड़ने वाले कौन है, पानी के मॉलिक्यूल्स। पानी जो है H2 जो है वो H प्लस और O माइनस ions की वजह से दोनों को तोड़ देता है। समझ गए, क्लियर हो गया? तो पानी में क्यों क्यों करंट पास हो पाती है और मॉल्टन स्टेट में करंट क्यों पास होती है, कंसेप्ट क्लियर हो गया। चलो समझ में आ रहा है तो प्लीज लाइक प्रेस कर देना। ये रहा वो, देखिए यहां दिख रहा है कि ब्रोमीन को क्या कर रहा है, हाइड्रोजन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ले रहा है। ये देखिए हाइड्रोजन है वो ब्रोमीन को अट्रैक्ट कर दे रहा है, और ऑक्सीजन क्या कर रहा है, लेड को। ऑक्सीजन खुद नेगेटिव ions है, लेड पॉजिटिव ions को अट्रैक्ट कर ले रहा है। बस नतीजा इनका इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड वो तोड़ दे रहा है, इनका इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन तोड़ दे रहा है। अब आइए कोवेलेंट कंपाउंड की तरफ बात करते हैं। एक ऐसे कंपाउंड जो दोनों ही नॉन मेटल से बने होते हैं वो कोवेलेंट कंपाउंड्स होते हैं। और कोवेलेंट कंपाउंड्स में क्या होता है, ions नहीं होता है, इसीलिए वो करंट पास नहीं करते हैं। हाँ, कोवेलेंट कंपाउंड का एग्जांपल दिया है, वैक्स दिया है, केरोसिन दिया है, घर का मैंने बताया चीनी, ग्लूकोज।
अल्कोहल, ये सब घर का अल्कोहल नहीं, अल्कोहल हाँ, तो ये क्या करते हैं, ये करंट पास नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि इनके पास ions ही नहीं होते हैं। तो हीट कर दो तो भी नहीं पास करेंगे, सोल्यूशन मिला दो, पानी मिला दो तो भी करंट पास नहीं करेंगे। रीजन बहुत सिंपल है, इनके पास क्या नहीं है, ions नहीं है। बट आ जाओ, बट क्या है? But there are certain covalent compounds that form ions. ठीक है, कुछ कोवेलेंट कंपाउंड्स ions बन जाते हैं। कैसे, आइए कौन बनता है ये भी देखना है। तो जो पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स होते हैं, पहले से ही उसमें पोल्स है। पोल्स मतलब होता है पॉजिटिव और नेगेटिव पोल्स, दो सेपरेशन ऑफ चार्जेस जिसके अंदर पहले से ही होते हैं, उनमें ions बनने की क्षमता होती है। सब नहीं बनेंगे, याद रखिएगा, नॉन पोलर कोवेलेंट नहीं बनेगा, पोलर कोवेलेंट कंपाउंड बन जाएंगे। तो पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स क्या करते हैं, एक्वस सोल्यूशन में पानी डालने में ions पैदा कर सकते हैं, और जब ions आएगा करंट पास होगी और इलेक्ट्रिसिटी पास हो पाएगी। समझ गए ना, वरना नहीं हो पाएगी। याद रखो, ions नहीं तो electrolysis नहीं, electrolysis ions की वजह से ही है, याद रखिएगा। एग्जाम्पल है इसका प्योर हाइड्रोजन क्लोराइड, ठीक है, प्योर HCl, HCl, HCl क्या करता है, इसके अंदर आयन नहीं होता है, आप इसमें करंट पास करने की कोशिश करेंगे, करंट पास नहीं होगी, करंट पास नहीं होगी, ठीक है। पर क्योंकि HCl क्या है, एक पोलर कोवेलेंट कंपाउंड है। क्या चीज? पोलर कोवेलेंट कंपाउंड है, पोलर है, कोवेलेंट। कोवेलेंट कैसे मालूम चला सर आपको? देखिए मुझे कैसे मालूम ये कोवेलेंट है, हाइड्रोजन नॉन मेटल है, क्लोरीन नॉन मेटल है, तो दोनों नॉन मेटल से मिलकर बना है। मैंने बताया था नॉन मेटल नॉन मेटल से मिलकर बने होते हैं कोवेलेंट, है ना, मैंने बताया था ना। तो ये दोनों ही नॉन मेटल हैं। अब पोलर क्यों है? क्योंकि इनके अंदर से स्लाइट चार्जेस होते हैं, इनका डिफरेंस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, क्या चीज? डिफरेंस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इनके अंदर स्लाइट चार्ज पहले से ही रहता है। क्या चीज? स्लाइट चार्ज इनके अंदर पहले से ही रहता है। लिखा है ना, there is a small charge हमेशा रहता है, इसीलिए इसका नाम पोलर है, क्योंकि इसमें पोल्स डेवलप हो जाते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव पोल्स डेवलप हो जाते हैं। और जब हम पानी मिला देते हैं, ठीक है ना, जब इसको पानी मिला देते हैं तो ये चार्ज सेपरेशन बढ़ने लगता है, ठीक है। क्या होता है? चार्ज सेपरेशन बढ़ जाता है और जिसकी वजह से ions फॉर्म होता है। जो स्लाइट चार्ज था दोनों के बीच में पहले से ही पोलर होने की वजह से वो थोड़ा बड़ा चार्ज हो जाता है, नतीजा ions फॉर्म हो जाते हैं। ये रहा।
ये रहा सोडियम क्लोर, आ, हाइड्रोजन क्लोराइड में, हाइड्रोजन क्लोराइड में पानी मिलाया और देखिए हाइड्रोनियम ions और क्लोरीन ions प्रोड्यूस हो गए। दिख रहा है आपको, H three O plus ions पैदा कर दिया और क्लोरीन ions पैदा कर दिया, एक पॉजिटिव आयन और एक नेगेटिव ions, ions फॉर्म कर लिया। याद रखिएगा सिर्फ पोलर कोवैलेंट कंपाउंड्स क्या कर सकते हैं, ions फॉर्म कर सकते हैं, और ions फॉर्म करेंगे तो करंट पास कर देंगे, तभी करंट पास होगी, तभी इलेक्ट्रिसिटी पास होगी, ठीक है। नेक्स्ट इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को जानना है। क्या होता है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज? अर्थात एक ऐसी सीरीज जिसमें हम बताते हैं कि how quickly they are able to release, how quickly they are able to react, ठीक है, कितनी जल्दी वो इलेक्ट्रॉन्स को, ions को गेन या लूज करते हैं, ऐसी सीरीज, या कितनी जल्दी उनका रिएक्शन होता है, कितना जल्दी वो रिएक्ट करते हैं, ठीक है। तो depending upon the ease with which the metal lose, कितनी जल्दी वो लूज या गेन इलेक्ट्रॉन करते हैं, इसको, इसको अगर वर्टिकल फॉर्म में लिख दोगे तो बन जाएगा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। वर्टिकल फॉर्म समझ गया ना, ध्यान दीजिएगा। और इसमें एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सीरीज होगी, तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव सीरीज में मेटल्स होंगे। क्या लिखा होगा? मेटल्स लिखा होगा वर्टिकल फॉर्म में। स्टार्ट होगा with potassium, sodium, calcium and so on, last में आपको मिलेंगे प्लेटिनम, ठीक है। तो ये है मेटल का इलेक्ट्रोपॉजिटिव सीरीज। इसी तरह से नॉन मेटल का भी होगा, हाँ इस तरह से नॉन मेटल का भी होगा और इलेक्ट्रोनेगेटिव सीरीज हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा कि मेटल्स, ध्यान दीजिएगा कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं हमेशा, क्योंकि इनके पास क्या होता है, हमेशा डेफिशिएंट ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, ये लूज करते हैं, ये डोनर्स होते हैं। मेटल्स हमेशा इलेक्ट्रॉन्स लूज कर जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और गेन कौन करता है? नॉन मेटल्स, ठीक है। अच्छा, मेटल्स जब भी होंगे तो क्योंकि वो पॉजिटिव चार्ज होते हैं तो कहां मिलेंगे? कैटायंस फॉर्म्ड आर डिस्चार्ज, ठीक है, कैटायंस इससे इन द फॉर्म होते हैं। नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रोनेगेटिव सीरीज, मैंने बता दिया ये नॉन मेटल के ग्रुप्स होते हैं, इनमें नॉन मेटल्स होंगे अरेंज वर्टिकल फॉर्म में। सबसे, सबसे स्ट्रांगली नॉन मेटल सबसे ऊपर होगा, सबसे वीक नॉन मेटल सबसे नीचे होगा। आइए स्क्रीन पे आपको दिखा पाते हैं। चलिए ये रहा स्क्रीन पे आपको बड़ा सा दिखता हुआ इलेक्ट्रोपॉजिटिव सीरीज और electronegative series. Electropositive series metals के लिए है, देखिए मेटल्स के लिए है। सबसे पहले पोटेशियम, कैल्शियम, सोडियम, किसी किसी बुक में सोडियम भी ऊपर दिया हुआ है, please do not mind it. हाँ, मैंने बहुत सारे जगह देखा कि किसी जगह ये सेकंड पोजीशन में नंबर आगे पीछे है, you have to take it as your book, जो आपकी बुक में दिया हुआ है, ठीक है। बीच में हाइड्रोजन है, आप देख लीजिए यहां पर, ये रहा।
अब आ रहा है सबसे नीचे देखिए, यहां पर आपके पास है सिल्वर। तो कहना क्या चाहते हैं कि आपको इलेक्ट्रोपॉजिटिव सीरीज में सबसे ऊपर जो लिखा रहेगा वो सबसे इजीली क्या करेगा, यस, सबसे इजीली गेन और लूज करेगा। और यहां पे रूल चलता है lower the electrical electrochemical series. फिर से सुन लीजिए, lower the series will be discharge first. Sir समझ में नहीं आया, अभी बताता हूं। अगर कहीं पर मैग्नीशियम भी प्रोड्यूस हो रहा हो और आयरन भी प्रोड्यूस हो रहा हो, एक ही रिएक्शन में मैग्नीशियम भी प्रोड्यूस हो रहा है और आयरन भी प्रोड्यूस हो रहा है, तो मेरा क्वेश्चन है इन दोनों में से पहले रिलीज कौन होगा? तो जवाब है आयरन विल बी रिलीज्ड, क्योंकि जो लोअर होगा रिलीज वो पहले क्या होगा, डिस्चार्ज हो जाएगा। ठीक है, लिखा है ना डिस्चार्ज विथ मैक्सिमम ईज। यही रूल इसमें भी अप्लाई होता है। देखिए सल्फेट आयन सबसे हाईली रिएक्टिव है, ठीक है, और सबसे लीस्ट, सबसे मुश्किल से क्या होगा, ये रिलीज होगा। उसके नीचे है नाइट्रेट, फिर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और OH माइनस ions. तो सबसे इजीली रिलीज होने वाला है OH माइनस ions, सबसे फास्टेस्ट रिलीज होगा, नेगेटिव है, यस, इलेक्ट्रोनेगेटिव सीरीज है आपके पास। चलिए, तो lower the electrochemical series will be discharge first. अब वही टॉपिक आ रहा है हमारा, selective discharge. सर ये क्या होता है, selective discharge क्या होता है? तो मैंने बताया ions के बीच में झगड़ा चल रहा है, ions झगड़ा कर रहे हैं, पहले मैं जाऊंगा, पहले मैं बाहर निकलूंगा। क्या चीज? पहले मैं डिस्चार्ज होना चाहता हूं। किनके बीच में झगड़ा चल रहा है? ions के बीच में। आओ समझाते हैं क्या झगड़ा है, अभी समझ में आएगा। It refers to the preferential discharge. क्या कहना चाहते हैं? प्रिफरेंशियल डिस्चार्ज। कीवर्ड है preferential discharge of particular cation और anion. मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव ions का झगड़ा चल रहा है कि कौन डिस्चार्ज होगा। cation तो आप जानते ही हैं cathode की तरफ चला जाता है और anion anode की तरफ जाता है। तो कौन डिस्चार्ज होगा, इसके बीच में झगड़ा चल रहा है। कब? अगर एक से अधिक, मतलब दो या दो से अधिक cation anion पैदा हो रहे हैं, इसी को कहते हैं हम लोग selective discharge. नहीं समझ में आया? नहीं समझ में आया? आओ एक एग्जांपल से समझाते हैं। एक एग्जांपल से समझते हैं कि अगर एक रिएक्शन हुआ, ठीक है, एक कोई इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन हुआ और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन कुछ इस तरीके से है, मैं लिख देता हूं H2O break हो गया, मैंने समझाने के लिए कहा H प्लस और O माइनस ions में रिलीज हो गया, ठीक है, अभी बैलेंसिंग नहीं देख रहे हैं सिर्फ। तो यहाँ पे H प्लस निकल गया और मैंने एक और लिख दिया CuSO4 भी था सोल्यूशन स्टेट में, तो Cu ions release हो गया, Cu2 प्लस और SO4 माइनस, ठीक। तो एक तरह से दो पॉजिटिव ions निकले ठीक है, दो निकल गए, दो क्या निकले, पॉजिटिव आयन निकले, पॉजिटिव आयन निकले क्या क्या, हाइड्रोजन और कॉपर। अब दोनों में झगड़ा चलेगा कि पहले डिस्चार्ज कौन होगा, दोनों ही ना पॉजिटिव हैं। एक रिएक्शन है कॉपर सल्फेट सोल्यूशन का, ये रिएक्शन है कॉपर सल्फेट सोल्यूशन स्टेट में था, तो कॉपर सल्फेट में कॉपर और सल्फेट भी ब्रेक हो गया और वाटर भी ब्रेक हो गया, हो गया ब्रेक। अब झगड़ा किसका है, दो दो पॉजिटिव ions है भाई, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, दोनों ही anion, सॉरी दोनों ही क्या करना चाहते हैं, क्योंकि पॉजिटिव आयन है तो नेगेटिव प्लेट की तरफ जाना चाहते हैं, अर्थात दोनों ही cation है, सॉरी दोनों ही cation है। अब इन दोनों cation में झगड़ा हो रहा है, पहले मैं पहले मैं, तो आपको बताना है कौन पहले डिस्चार्ज होगा, हाइड्रोजन की कॉपर। तब आप इसके लिए क्या करेंगे, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज देखेंगे, जो नीचे होगा, आप ध्यान देंगे कि हाइड्रोजन के नीचे आता है कॉपर, तो जो जितना नीचे होगा lower the electrochemical series will be discharge first. तो यही है selective discharge, जिससे डिसाइड होगा कि कौन डिस्चार्ज होगा। जब एक से अधिक चाहे anion चाहे cation पैदा हो रहा है, तो इनमें जो झगड़ा है क्या, डिस्चार्ज होने का, किसकी तरफ, अपने अपने। cation है तो cathode की तरफ जाएगा, anion तो anode की तरफ जाएगा, पर कौन जाएगा भाई, इसको बताने के लिए ये रूल चलता है, नाम है प्रेफरेंशियल डिस्चार्ज। ठीक है, तो पहला रूल बता दिया मैंने। पहला रूल क्या बताया, पोजीशन भी डिपेंड करता है, और क्या पोजीशन है, लोअर द पोजीशन, जो जितना नीचे होगा, जो जितना नीचे होगा उतना जल्दी उसका क्या होगा, डिस्चार्ज होगा। तो lower the electrochemical series greater is the tendency to discharge. ठीक है, दूसरा एग्जांपल देख रहे हैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ions, जहां ions ज्यादा होंगे, yes, higher the concentration will be discharge. और तीसरा और आखिरी रूल है नेचर ऑफ anode. Anode कैसा है, देखिए ध्यान दीजिएगा, anode के नेचर पर है। selective discharge डिपेंड करता है, क्योंकि एनायंस, क्या चीज, एनआयंस, एनायंस डिपेंड करते हैं। एनायंस आपको याद होगा नेगेटिव चार्ज ions होते हैं, नेगेटिव चार्ज ions होते हैं वो anode की तरफ जाते हैं, याद है आपको। तो अब ये नेगेटिव चार्ज ions anode कैसा हो सकता है, अगर आपका anode इनर्ट लगा हुआ है, जैसे कि आयरन का या ग्रेफाइट का, तो क्या करेगा, टेक पार्ट इन रिएक्शन नहीं करेगा। फिर से अगर आपका anode क्या है, इलेक्ट्रिकली इनर्ट है, तो रिएक्शन में टेक पार्ट नहीं करेगा। पर अगर आपका anode एक्टिव है, फॉर एग्जांपल कॉपर का anode है या निकल का anode है, anode मतलब positive terminal of the battery, तो अगर वो, अगर वो क्या है, एक्टिव वाला है, जैसे कि कॉपर है, निकल वाला है, तो वो रिएक्शन में टेक पार्ट जरूर करेगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसको। नेक्स्ट आता है, आइए कुछ इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ लेड ब्रोमाइड पढ़ लें। लेड ब्रोमाइड के इलेक्ट्रोलिसिस के लिए आपको क्या चाहिए? एक इलेक्ट्रोलिटिक सेल चाहिए, हाँ, जिसके अंदर, जिसको हम वोल्टामीटर कह रहे हैं। क्या चाहिए? सिलिका का क्रूसिबल चाहिए। सिलिका का क्यों? क्योंकि सिलिका एक नॉन रिएक्टिव मटेरियल का बना होता है, वेरी हाई हीट को बर्दाश्त कर सकता है, ब्रेकडाउन नहीं होगा। electrolyte के रूप में आपको क्या लेना है? अगेन लेड ब्रोमाइड का मॉल्टन, मतलब मॉल्टन स्टेट में, पिघला हुआ रूप में चाहिए, ठीक है। और electrode के रूप में क्या है? इनर्ट electrode यूज करना है। इनर्ट मतलब जैसे मैंने कहा ना, जो रिएक्शन में टेक पार्ट ना करे। ग्रेफाइट सबसे अच्छा माना जाता है, ग्रेफाइट यूज कर लेंगे, ठीक है। Graphite is used as cathode and anode के बदले क्या यूज कर रहे हैं? प्लेटिनम। और टेम्परेचर कितना करना पड़ेगा? 380 डिग्री, क्योंकि 380 डिग्री के बाद ही क्या होगा? लेड ब्रोमाइड मेल्ट करेगा। आइए रिएक्शन दिखाएं आपको। ये रहा आपके पास, ये रहा आपका सिलिका का क्रूसिबल, ठीक है, लेड ब्रोमाइड का मॉल्टन स्टेट। देखिए क्या होगा, देखिए क्योंकि लेड ब्रोमाइड मॉल्टन स्टेट में है, इसके अंदर कोई पानी नहीं मिलाया गया है, तो वाटर कहीं नहीं होगा। ध्यान से देखिए, वाटर कहीं नहीं होगा। सबसे पहले electrolyte, जो electrolyte है इसके अंदर लेड ब्रोमाइड PbBr2, वो Pb प्लस में और Br2 माइनस में ions में ब्रेक हो जाएगा। लेड, ऑब्वियस बात है, हमेशा याद रखिए जब भी किसी को आप ब्रेक करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो आगे वाला मेटेलिक ions है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज में ब्रेक होगा और जो पीछे वाला नॉन मेटेलिक है वो हमेशा नेगेटिव में ब्रेक होगा। बस ये फिक्स है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, इसके पीछे कोई बहुत बड़ा दिमाग नहीं लगाना है। जो भी आपका पहला वाला यस एलिमेंट होगा वो पॉजिटिव होगा ही होगा, फिक्स है बच्चे, तो इसीलिए ये आगे पॉजिटिव होगा, ये पीछे नेगेटिव होगा ही होगा। तो पहले दोनों ब्रेक हो गए। अब आप देखिए क्योंकि ये पॉजिटिव आयन है, जिसको हम कहते हैं पॉजिटिव आयन को क्या कहते हैं? cation. कहां जाएगा cation? cathode की तरफ। तो आइए cathode में देखिए क्या होगा। cathode में क्या होता है? cathode में खुद negative terminal of the battery से जुड़ा होता है। ये क्या है? इलेक्ट्रॉन डोनर है, क्योंकि इसके पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है। क्या है इसके पास? एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो इसके पास, लेड के पास क्या है? Pb2 प्लस। देखिए इलेक्ट्रॉन की कमी है, दो इलेक्ट्रॉन इसको दे करके क्या कर देगा? वो न्यूट्रल बना देगा। कैसे मुझे मालूम सर इलेक्ट्रॉन की कमी है? क्योंकि मेटेलिक आयन है बेटा। इलेक्ट्रॉन क्या करना होता है, इसने मेटेलिक ions तभी बना था जब ये अपना इलेक्ट्रॉन लूज किया था। यहां पे क्या कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन प्लस कर ले रहा है तो न्यूट्रल बन रहा है। याद रखिएगा हर हाल में इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश होना चाहिए, ठीक है। तो दो इलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बन गया? Lead, lead metal. Lead metal कहां मिलेगा तुमको? cathode में। क्यों cathode में मिल रहा है? क्योंकि मैंने बताया जो पॉजिटिव ions होते हैं वो नेगेटिव टर्मिनल में जाके कलेक्ट होते हैं। फिर से बोलूं, पॉजिटिव ions जिसको हम कहते हैं cation, ठीक है, वो कहां जाते हैं? Positive ions get at cathode, जिसको हम लोग बोलते हैं नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। पॉजिटिव ions नेगेटिव वाले बैटरी के टर्मिनल पे चले जाते हैं, ठीक है। इसका रिवर्स होने वाला होगा, anode में होने वाला होगा इसका उल्टा। anode में क्या होना है? anode के पास क्या है? डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होती है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है, तो ये लोग इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं? एक्सेप्ट कर लेते हैं। क्या होता है? देखिए बी आर माइनस है, साफ साफ दिख रहा है, क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन यहां पर दे रहा है, लूज कर रहा है, और खुद क्या बन जा रहा है? खुद क्या बन जा रहा है? ब्रोमीन एटम बन जा रहा है। और डबल रिएक्शन होगा तो क्या हो जाएगा? बी आर बी आर क्या बन जाएगा? Bromine, yes, bromine vapours collect हो जाएंगे। तो इस तरह से ब्रोमीन वेपर कलेक्ट हो गया anode में, ठीक है। ब्रोमीन क्यों हो गया anode में बता दिया, रीजन दे दिया, क्लियर हो गया पक्का। ब्रोमीन क्यों? क्योंकि ब्रोमीन खुद क्या था, मैंने कहा नेगेटिव है, तो जो नेगेटिव ions जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, anions, जो anions होते हैं वो कहाँ जाते हैं? anions anode की तरफ जाते हैं। anode कौन सा टर्मिनल होता है? Anode positive terminal of the battery होता है, ठीक है। नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ जाते हैं। रीजन समझ गए क्यों जाते हैं ना? क्योंकि इसके पास क्या है? इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है ये, इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, डेफिशिएंसी है, इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, बुलाता है अपने पास, अट्रैक्ट कर लेता है अपने पास, समझ गए। आइए अगला रिएक्शन देखेंगे, एक एसिड एसिडुलेटेड वाटर वाला। हाँ, एक तरह से इसको हॉफमैन वोल्टमीटर भी कहते हैं। आपने ये रिएक्शन एक तरह से पहले भी देखा होगा। इसमें आपको क्या यूज करना है? डिस्टिल्ड वाटर यूज करना है, क्योंकि प्योर वाटर है तो उसमें थोड़ा सा क्या मिलाना पड़ेगा? एसिड। सॉल्ट नहीं मिला रहे हैं इस बार, इससे पहले मैंने सॉल्ट मिला के दिखाया था, अब इस बार क्या मिला रहे हैं? टू परसेंट सल्फ्यूरिक एसिड मिला रहे हैं। सर सल्फ्यूरिक एसिड क्यों मिला रहे हैं? गुड कंडक्टर है इसलिए। सल्फ्यूरिक एसिड क्या करता है? डिसोसिएशन ऑफ वाटर में मदद करता है। अगेन electrode के रूप में क्या यूज कर रहे हैं आप? इनर्ट electrode प्लेटिनम का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। सिमिलर रिएक्शन है, देखिए रिएक्शन थोड़ा सा जानना जरूरी है। You need to learn the reactions. Reaction लिखने को ऐसे आ सकता है, give all the reactions taking place at cathode during the electrolysis dissociation of acidulated water. Question सुना आपने? आपको क्लियरली दे सकता है कि give all the reactions taking place, समझ गए ना? anode cathode दोनों का रिएक्शन अलग से भी पूछ सकता है, तो आपको आना चाहिए। सबसे पहले क्या होगा, आपके पास है electrolysis होते ही वाटर पहले ब्रेक हो जाएगा, किसमें? H प्लस में और OH माइनस में ब्रेक हो जाएगा, और आपका सल्फ्यूरिक एसिड ब्रेक होगा अगेन H प्लस और SO4 माइनस में। अब आप ध्यान से देखिए, झगड़ा शुरू हो जाएगा।
ठीक है ना। झगड़ा किन दोनों के बीच में होगा? इनमें तो झगड़ा नहीं होगा, इसमें झगड़ा नहीं है क्योंकि H प्लस ions है और 2H प्लस ions है, इनमें झगड़ा नहीं हो रहा है क्योंकि दोनों ही तो हाइड्रोजन ions हैं, ठीक है, और इनमें झगड़ा नहीं है क्योंकि दोनों सेम है। पर यहां पे झगड़ा होगा OH माइनस में और SO4 माइनस टू में, ठीक है ना। इसमें आपको देखना पड़ेगा कौन लोअर द इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है, तो आपको पता होना चाहिए OH माइनस आयन सबसे नीचे होता है नेगेटिव इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में, इलेक्ट्रोनेगेटिव में सबसे नीचे ये होता है, तो ये डिस्चार्ज हो जाएगा, ये डिस्चार्ज नहीं होगा, ठीक है। आइए देखें रिएक्शन, तो क्या होगा रिएक्शन में, देखिए हाइड्रोजन तो निकल आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये रहा हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन कहां मिल जाएगा? cathode की तरफ, क्योंकि खुद पॉजिटिव है, चला जाएगा नेगेटिव टर्मिनल cathode की तरफ। अब झगड़ा किसके बीच में है? झगड़ा इन दोनों के बीच में है कि मैं जाऊं कि मैं जाऊं, ठीक है ना। ये तो रहा हाइड्रोजन का केस। cathode में क्या हो रहा है? cathode मैंने बार बार बताया इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, इसके पास एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। ये हाइड्रोजन का जो, जो कि क्या है, पॉजिटिव आयन है, इससे इलेक्ट्रॉन देके क्या करेगा, न्यूट्रल बना देगा। ये रहा, ये रहा, चार, चार इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा। देखिए इंटू फोर टाइम्स कर दिया है, H प्लस और प्लस इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, गेन करते ही इलेक्ट हाइड्रोजन एटम बन रहा है, फोर टाइम्स हो जाएगा तो हो जाएगा। हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है, तो हाइड्रोजन गैस कहां मिल गई आपको, cathode में। anode में क्या हो रहा है, आइए देखें anode में क्या होगा। देखिए थोड़ा anode में रिएक्शन देख लेते हैं। anode में रिएक्शन देखिए क्या होगा। anode में आपके पास anode क्या होता है, मैंने कहा डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है। यहाँ पे OH माइनस, कौन, OH माइनस डिस्चार्ज होगा। क्यों सर SO4 क्यों नहीं डिस्चार्ज होगा? मैंने बताया इलेक्ट्रोनेगेटिव सीरीज को आप देखेंगे तो OH माइनस नीचे है और SO4 ऊपर है, और lower the electrochemical series will be discharge first, ठीक है। तो OH माइनस क्या करेगा, यहां पर देखिए अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर जाएगा। देखिए लूज कर रहा है यहां पर, और कितने लूज करेगा, चार, क्योंकि मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन्स गेन और लॉस इक्वल होंगे। देखिए फोर टाइम्स कर रहे हैं, ठीक है ना। और यहां पर क्या हो जाएगा, हाँ anode में क्या हो जाएगा, OH माइनस ions रिलीज हो जाएंगे। और यहां पर, यहां पर अरे रिएक्शन कहां गया, हाँ यहां पर देखिए फोर ओ एच, फोर ओ एच क्या हो जाएगा, four O H H two O plus hydrogen, sorry oxygen. Ultimately क्या होगा, ऑक्सीजन गैसेस प्रोड्यूस्ड, ठीक है ना। पहले OH ने क्या किया, OH माइनस था, ठीक है, OH माइनस ने अपने आप को OH बनाने के लिए, न्यूट्रल एटम बनाने के लिए अपना इलेक्ट्रॉन लूज किया, और मैंने कहा एक नहीं दो नहीं, कितने, चार टाइम्स इंटू फोर, ठीक है, तो ये फोर ओ एच हो जाएगा, ठीक है, ये फोर ओ एच हो जाएगा। तो जब ये फोर ओ एच हो गया, ये रहा, ये फोर ओ एच हो गया, तो ये वाटर प्लस ऑक्सीजन रिलीज होगा, और ऑक्सीजन कहां निकल जाएगा, anode में। So hence prove oxygen is released at anode and hydrogen is released at cathode, acidulated water में। क्लियर। अगला सब्सटेंस करने जा रहे हैं कॉपर सल्फेट। देखिए बिना रिएक्शन किए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, अभी नीचे नहीं दिखाऊंगा आपको, ठीक है, अभी नीचे नहीं दिखाएंगे। कॉपर सल्फेट की बात कर रहे हैं, आपको बिना पढ़े बता रहे हैं, ठीक है। हम लोग बस एक जनरल आइडिया समझ रहे हैं। कॉपर सल्फेट पहली चीज है, ब्लू रंग का क्रिस्टल होता है, मालूम है कि नहीं आपको? तो कॉपर सल्फेट को आप यूज कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। तो जब आप कॉपर सल्फेट की बात करते हैं तो कॉपर और सल्फेट, ये पॉजिटिव, ये रहा कॉपर और सल्फेट, यहां लिख देता हूं नेगेटिव, समझाने के लिए क्या बनेगा, कॉपर, क्योंकि कॉपर क्या है, पॉजिटिव है, cation है, तो आपको कहां कलेक्ट होता हुआ नजर आएगा, cathode में। और सल्फेट है तो सल्फेट, सल्फेट क्या होगा, रिलीज ही नहीं हो पाएगा। हाँ सर आपको कैसे मालूम, क्योंकि इसके क्या है, एक्वस सोल्यूशन है इसका, ठीक है ना, इसका एक्वस सोल्यूशन है, तो इसमें साथ में पानी भी होगा, तो पानी होगा तो क्या निकलेगा, H प्लस भी निकलेगा और OH माइनस भी निकलेगा। तो अब इन दोनों में फिर झगड़ा चलेगा। मैंने क्या कहा था, वर्ड पहचानो, कॉपर सल्फेट है और एक्वस है, एक्वस मतलब पानी है, पानी मतलब H2O, H2O break होगा तो H प्लस और OH माइनस में ब्रेक होगा। फिर से H2O जब ब्रेक होगा तो H प्लस और OH माइनस में ब्रेक होगा। तो हम इसकी बात कर रहे हैं, इन दोनों में, यस, इन दोनों में लोअर कौन है, कॉपर है, तो कॉपर cathode में चला जाएगा। इन दोनों में OH लोअर है, SO4 और OH में OH is lower the electrochemical series, और जो लोअर द सीरीज होता है विल बी डिस्चार्ज फर्स्ट। समझ गए? तो इसमें OH रिलीज हो जाएगा और OH फिर क्या करेगा, OH आगे जाकर के H2O प्लस ऑक्सीजन पैदा करेगा। ठीक है, ये हो गई नॉर्मल सिचुएशन। क्लियर है? आइए करते हैं, देखते हैं, स्टार्ट करें। ये रहा आपके पास है, आपने इसमें anode में cathode में दोनों में क्या ले लिया है, कॉपर ले लिया। देख लीजिए, ध्यान दीजिएगा, इनर्ट इलेक्ट्रोड्स आर यूज्ड। क्या कर रहे हैं, इनर्ट मतलब होता है ऐसे electrode जो रिएक्शन में टेक पार्ट नहीं करेंगे। कॉपर anode, कॉपर cathode, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, दे डू नॉट, क्योंकि इनर्ट है तो क्या होगा, they do not react with products. ठीक है, कॉपर प्लेट और कॉपर रॉड इज यूज्ड, दोनों तरफ कॉपर प्लेट और कॉपर रॉड यूज हो रहा है। ठीक है, ध्यान से देखिए, कॉपर सल्फेट है इसके अंदर, वाटर है। आइए देखें क्या रिएक्शन होगा। सबसे पहले करंट पास होते ही देखिए, करंट पास होते ही क्या होगा, एसिड्यूलिफ, ओहो एसिड भी मिला हुआ है तो तीन हो गए, तीन चीजें हैं। वाटर है, ध्यान दीजिए, वाटर है तो H प्लस और OH माइनस से ब्रेक हो रहा है, एसिड है, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड है तो H प्लस और SO4 माइनस में, और कॉपर सल्फेट है तो कॉपर और सल्फेट। देखिए अब इन तीनों में झगड़ा चलेगा। झगड़ा किसके बीच में है? यस, पॉजिटिव ions हाइड्रोजन के बीच में और कॉपर के बीच में। तो मैंने बताया था H प्लस और Cu प्लस, इन दोनों में लोअर द सीरीज कौन है? कॉपर। तो जो लोअर द सीरीज है वो डिस्चार्ज हो जाएगा, और क्योंकि ये पॉजिटिव ions हैं, कहां चले जाते हैं? नेगेटिव प्लेट की तरफ चले जाते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, इन दोनों में से कौन जाएगा? cathode में, क्योंकि cathode इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, क्या करेगा, कॉपर को क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन दे करके कॉपर एटम में चेंज कर देगा। सो आपके पास क्या मिलेगा, cathode की प्लेट में कॉपर कलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। cathode की प्लेट में कॉपर, हाइड्रोजन क्यों नहीं होगा, क्योंकि हाइड्रोजन कॉपर से ऊपर है, और जो लोअर द इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज होता है वो डिस्चार्ज हो जाएगा। अब इन तीनों में झगड़ा चलेगा, फिर झगड़े का विनर कौन है जानते ही हैं, OH माइनस विनर है। OH माइनस क्यों विनर है इसमें, क्योंकि OH माइनस अगेन सल्फेट से नीचे है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में। एक बार फिर से क्या करना, जाकर इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज पूरी फिर से देखना, मैंने अभी इससे पहले वीडियो में बना दिखाया है, ठीक है, आप चेक करिएगा मेरी बात को। ये देखिए, तो कॉपर आपको मिल गया cathode में, पर anode में क्या हो गया, ओ ओ anode में देखिए क्या होगा। अब anode में OH माइनस भी नहीं मिला, न SO4 मिला। अब क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि anode में रिएक्शन ऑफ क्या हो गया, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ anode चेंज नहीं होगा, क्योंकि जितना कॉपर ions क्या हो रहा था, रिलीज हो रहा था, उतना वो एक्सेप्ट कर ले रहा था। फिर से बोल रहा हूं, number of ions deposited at cathode is equal to the number of copper atoms which ionize. इसीलिए क्या हो गया, क्या हो गया, रिएक्शन बैलेंस्ड हो गया। नतीजा anode में अब क्या होगा, पानी, यस, OH माइनस क्या जाके ब्रेक करता था, H2O प्लस O2 में ब्रेक करता था, ठीक है। पर ऐसा तब होता था जब क्या होता था, anode पार्टिसिपेट नहीं करता था। यहां पर anode क्या कर गया है, पार्टिसिपेट कर गया है, ठीक है। और क्या पार्टिसिपेशन हुआ है, कॉपर। यहां पर कॉपर क्या हो रहा है, बैलेंस्ड कर जा रहा है। कॉपर का कॉन्सेंट्रेशन हाईलाइट कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, कॉपर का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो रहा है यहां पर चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है ना, इसलिए ऐसा हो जा रहा है। अगर इसको डायग्राम से देखना चाहते हैं तो थोड़ा सा मैं इसको डायग्राम से दिखा देता हूं।
इसको देखिए, इसको देखिए ध्यान से, फिर से देखिए ध्यान से क्या हो रहा है। यहां पर कॉपर cathode में क्या हो रहा है, cathode साइड में क्या हो रहा है, यहां पर cathode में कॉपर इज कलेक्टेड, ठीक है, और यहां से क्या हो रहा है, anode से, anode से जो कॉपर है, यस, वो इस आयन से, यस, इस electrolyte आयन से क्या हो रहा है, डिस्चार्ज होकर के क्या हो जा रहा है यहां पर, यस, कलेक्टेड रह जा रहा है। इसीलिए क्या हो जा रहा है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ions क्या हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है। इसका मतलब है कि क्या होगा, नो चेंज होगा उसके अंदर। आइए अब थोड़ा सा चेंज करने वाले हैं, कंडीशन चेंज कर देंगे थोड़ी सी। कंडीशन क्या चेंज करेंगे, हाँ कंडीशन ये चेंज करेंगे, ओ, ओ कंडीशन क्या चेंज करेंगे, लेना तो कॉपर ही है और एसिडिफाइड कॉपर है, पर क्या कौन सा कहते anode यूज करना है, प्लेटिनम। इससे पहले जो हमने anode लिया था वो था कॉपर। कॉपर anode लेने से क्या हो गया था, कॉपर एक एक्टिव anode है। फिर से, फिर से क्या डिफरेंस है देख रहे हैं, देखिए अभी इससे पहले वाले में यहां पर देखिए क्या लिया था, क्या लिया था, देखिए आपने इनर्ट electrode में यूज किया था तो इनर्ट मैंने कहा टेक पार्ट करता नहीं है, पर मैंने कहा कॉपर, कॉपर एट cathode भी है और anode भी। anode में कीवर्ड देखिए क्या है, anode में क्या यूज कर रहे हैं, कॉपर। anode में कॉपर नहीं होना चाहिए। anode में अगर इनर्ट यूज करेंगे तो वो टेक पार्ट इन रिएक्शन नहीं करेगा, और कॉपर इनर्ट नहीं होता है, कॉपर एक एक्टिव electrode होता है। ध्यान दीजिएगा, इनर्ट में प्लेटिनम आएगा, ग्रेफाइट आएगा, ठीक है, और एक्टिव में कॉपर आ जाएगा, निकल आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा। तो इसीलिए क्या कर रहा है, ये टेक पार्ट इन रिएक्शन कर रहा है, और रिएक्शन में पार्टिसिपेट क्या कर रहा है, कॉन्सेंट्रेशन को बैलेंसिंग में मदद कर रहा है। अब क्या होने वाला है, अब कॉपर नहीं यूज करेंगे। देखिए अब क्या चेंज है इसमें, देखिए कौन सा anode लगाया है, प्लेटिनम anode लगाया है। सारा चीजें सेम है, एवरीथिंग इज सेम। देखिए aqueous solution of copper sulphate है, ये भी पक्का है, ठीक है, aqueous acidulated solution of copper है, सब चीज सेम है, बट प्लेटिनम को anode में यूज कर दिया है। इस बार प्लेटिनम इनर्ट anode होता है। क्या होता है, इनर्ट होता है, प्लेटिनम इनर्ट होता है। तो अब क्या करेगा, ये रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। जो प्रोडक्ट्स फॉर्म होंगे, जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में प्रोडक्ट फॉर्म होंगे, उनमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ठीक है। मेन क्या है, ये anode. anode में कौन है, प्लेटिनम है, प्लेटिनम इनर्ट होता है। तो अब आइए फिर से देखें क्या चेंज है, आइए देखिए तो सबसे पहले आपने देखा तीन तीन प्रोडक्ट्स निकलेंगे। हाँ, ये अलग हो गया, ये रिएक्शन अलग हो गया, ये रिएक्शन अलग हो गया, ये रिएक्शन अलग हो गया। हाँ, सी यू टू प्लस होगा, ठीक है ना। अगेन क्या होगा, cathode में क्या होगा, cathode में तो चेंज होना नहीं है, cathode में कॉपर प्रोड्यूस होगा। अगेन cathode में कॉपर क्यों प्रोड्यूस होगा, cathode is क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनर, ठीक है। इसको इलेक्ट्रॉन दे करके क्या करेगा, कॉपर एटम में बना देगा, तो कॉपर मिल गया। अब anode में ध्यान दीजिएगा, क्यों anode को ध्यान क्यों देने के लिए कह रहे हैं, क्योंकि anode में आपने इनर्ट, इनर्ट electrode यूज किया है। क्यों, प्लेटिनम यूज किया था। तो जब इनर्ट करते हैं तो रिएक्शन में टेक पार्ट नहीं करता है। अब यहां पे नॉर्मल क्या होगा, बनेगा। देखिए क्या होगा, anode में क्या होगा, नॉर्मल क्या निकलेगा इनर्ट में, एच टू ओ प्रोड्यूस होगा, ठीक है, और मतलब वाटर और ये, ये सेम रिएक्शन है जो हम लोग ने पहले देखा था, मतलब ऑक्सीजन गैस प्रोड्यूस होगी। समझ गया ना क्या हो रहा है इस बार, क्योंकि लोअर द इलेक्ट्रोकेमिकल का सीरीज का रूल चलेगा, lower the electrochemical series, SO4 और OH माइनस में OH माइनस आयन ज्यादा लोअर होते हैं, इसीलिए वो डिस्चार्ज होंगे। जब वो डिस्चार्ज होंगे तो क्या होंगे, वो H2O वाटर और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में ब्रेकडाउन हो जाएंगे, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा है, कॉपर सल्फेट का electrolysis कंप्लीट हो रहा है, पूरा ब्रेकडाउन हो रहा है, ठीक है, और hydrogen, hydrogen gas is liberated at cathode and oxygen at anode, ठीक है ना। एक और खास बात है, इसमें जो blue colour of the copper sulphate है वो क्या होगा, फेड होते जाएगा, ठीक है ना। क्या होगा, ब्लू कलर इसका फेड होते जाएगा, क्योंकि क्या हो रहा है, कॉपर क्या हो रहा है, डिस्चार्ज होते जा रहा है। नेक्स्ट है एप्लीकेशन ऑफ electrolysis. कहां electrolysis का यूज होता है? एप्लीकेशन मतलब यूजेस, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में यूज कर सकते हैं, रिफाइनिंग में कर सकते हैं और electrolysis में कर सकते हैं। ये प्लेटिंग क्या होती है, प्लेट मतलब कवरिंग। तो क्या करना है, एक thin layer of the metal को, सुपीरियर मेटल को इंफीरियर मेटल के ऊपर कवर कर देंगे तो कहेंगे इलेक्ट्रोप्लेटिंग, ठीक है। जैसे लोग गोल्ड की प्लेटिंग करते हैं, क्यों गोल्ड को रस्ट, सॉरी नॉर्मल मेटल को क्या करते हैं लोग, क्या करते हैं गोल्ड, सिल्वर को भी अक्सर लोग गोल्ड बना देते हैं गोल्ड प्लेटिंग करके, ठीक है। एक की पॉइंट है इसमें कि जिसकी प्लेटिंग करनी होती है वो ऑब्जेक्ट को बहुत क्लीन करना पड़ता है, साफ सुथरा होना चाहिए। और एक, एक कीवर्ड याद रखिएगा कि आर्टिकल टू बी इलेक्ट्रोप्लेटेड, आपको, आ, आपको सोने की अंगूठी चाहिए, ठीक है, सोने की अंगूठी चाहिए, आपके पास चांदी की अंगूठी है, सिल्वर रिंग है, तो जिसको इलेक्ट्रोप्लेट करना है उसको कहां रखेंगे, cathode में, और जिससे प्लेट करना है, गोल्ड से प्लेट करना है तो गोल्ड को रखेंगे anode में, ध्यान रखेंगे, जिससे प्लेट करना है उसको रखेंगे anode में, ठीक है। और लिक्विड को भी कौन सा रखना पड़ेगा, electrolyte भी कौन सा रखना पड़ेगा, गोल्ड का ही रखना पड़ेगा, ठीक है। सैचुरेटेड सोल्यूशन उसी का होना चाहिए जिसकी प्लेटिंग हम चाहते हैं। आइए नेक्स्ट, लो करंट और डायरेक्ट करंट देना चाहिए। आइए एक सिल्वर प्लेटिंग का एग्जांपल देखते हैं। सिल्वर प्लेटिंग के समय क्या-क्या रिएक्शन टेक प्लेस करता है। देखिए हमारे पास एक ब्रास का कप है, ध्यान से देखिए, और हमें इसमें क्या करना है, सिल्वर प्लेटिंग करनी है। ठीक है, ऑब्जेक्ट को क्लीन कर दिया है, 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, आपको रिएक्शन देखना है इसमें। ठीक है, रिएक्शन देखना है। ब्रास का आर्टिकल है जिसको प्लेट करना है, मैंने बताया था उसको cathode में रखेंगे, जिससे प्लेट करना है सिल्वर की प्लेट करनी है ब्रास के ऊपर तो उसको anode में रखेंगे, और electrolyte में भी सिल्वर होना चाहिए। क्या लिया है, सोडियम सिल्वर साइनाइड। ठीक है, सोडियम सिल्वर साइनाइड जो है, यस, या सोडियम अर्जेंटो साइनाइड जो है वो ब्रेक हो जाएगा सोडियम सिल्वर और साइनाइड में। और क्या लिया है, हाइड्रोजन साइनाइड लिया है, और क्योंकि सोल्यूशन स्टेट में है तो वाटर है। ये रिएक्शन आपको आना चाहिए, you have to learn the reaction. ठीक है, ये तो हो गया जब करंट पास करेंगे। cathode में क्या होगा, cathode में सिल्वर का डिपॉजिट हो जाएगा। ये है आपका cathode, इसके ऊपर सिल्वर का क्या हो जाएगा, लेयर चढ़ जाएगी। समझ गया ना। और anode में क्या होगा, देखिए anode में सिल्वर ions रिलीज होगा, देखिए सिल्वर का, यस। और निकल प्लेटिंग में क्या होगा, यह सब सेम चीज चलेगा, बस निकल को क्या करना पड़ेगा, प्योर निकल को anode में रखेंगे और जिस पे निकल की प्लेटिंग करनी है उसको cathode में रखेंगे। क्लियर है, ये रहा वो रिएक्शन। अब एक ग्लास वेसल के अंदर ये कर रहे हैं, ठीक है, प्योर निकल को रखा है anode में और जिस ऑब्जेक्ट में प्लेट करना है ये रहा, उस ऑब्जेक्ट को रखा है cathode में। और जब निकल प्लेटिंग करेंगे तो निकल सल्फेट आपने लिया, यस, निकल सल्फेट लिया, निकल सल्फेट ब्रेकडाउन हो गया, निकल प्लस सल्फेट ions में, और क्या है, सोल्यूशन ऑफ एसिड भी है इसमें, तो H प्लस और SO4 ions और वाटर तो H प्लस और OH माइनस ions. अगेन cathode में क्या होगा, निकल रिलीज हो जाएगा, निकल की प्लेटिंग हो जाएगी, थिन प्लेट ऑफ, और, अ, anode में क्या होगा, निकल ions रिलीज होते रहेंगे। ठीक है, अगला, अगला, अगला जो फाइ-, अ, फायदा था, अ, electrolysis का वो था इलेक्ट्रो रिफाइनिंग। इलेक्ट्रो रिफाइनिंग से क्या कर सकते हैं हम, इम्प्योर मेटल को प्योर बना सकते हैं। हाँ, कॉपर का, अ, इलेक्ट्रो रिफाइनिंग में क्या होता है, आपको कॉपर के इम्प्योर कॉपर को प्योर कॉपर आप बना सकते हैं। आइए, अ, ये रहा, आपको रिएक्शन दिखा देते हैं। देखिए जो इम्प्योर कॉपर रॉड है वो थोड़ी आपको थिक रॉड दिखाई दे रही होगी, ठीक है। इम्प्योर रॉड की जो इंप्योरिटीज है वो नीचे, यस, anode मड के रूप में कलेक्ट हो जा रही है, और जो इसके अंदर जो कॉपर ions हैं वो प्रोड्यूस होके पहले जा रहे हैं electrolyte में, और electrolyte के ions कहाँ चले जा रहे हैं, इस कॉपर के प्योर कॉपर की प्लेट में। नतीजा प्योर कॉपर की प्लेट धीरे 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 मोटी होती जाएगी और इम्प्योर रॉड थिन होती जाएगी, और फाइनली क्या हो जाएगी, आपको रिप्लेस करनी पड़ेगी। समझ गए, ये रिएक्शन टेक प्लेस कर रहा है। कॉपर सल्फेट था, कॉपर और सल्फेट आयन में ब्रेक हुआ, अगेन सल्फ्यूरिक एसिड H प्लस और SO4 ion से ब्रेक हुआ, और वाटर तो H प्लस और OH माइनस में ब्रेक हो रहा है। क्लियर है?
रिएक्शंस क्या करेंगे आप एक बार लिखेंगे जरूर और लिख के याद करेंगे। और इस तरीके से हमने पूरे चैप्टर को क्या कर दिया है, थोड़ा क्विकली थोड़ा फास्टली आपके साथ फिनिश कर दिया। और आपको इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको भी यस थोड़ा स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, अगर अभी नहीं जागोगे तो शायद बहुत लेट हो जाएगी। क्योंकि आपको क्या करना है, आपको अपनी तैयारी देखनी है, दूसरों को नहीं देखना है। क्योंकि मैं बहुत देख रहा हूं कि दूसरा क्या तैयार कर रहा है, कितना तैयार कर रहा है, उसने नहीं किया, मैंने ये नहीं किया। Please do not compare, you are unique. आप दूसरों से अलग हैं, बेस्ट हैं, और किसी से अपने आप की तुलना मत करिए। जो आप कर सकते हैं वो कोई नहीं कर सकता है। इसीलिए believe in yourself, have a faith that you are yourself the most elegant person in the earth. आप जैसा धरती पे कोई दूसरा नहीं है। तो इसी विश्वास के साथ कि मेरे सुपरस्टार्स अब तैयारी करने में यस पूरा एनर्जी लगा देंगे। आपको सिर्फ करना क्या है, चैप्टर का नाम लिखना है। प्लीज किसी भी चैप्टर को टोपो शीट पढ़ना है ना आपको, बस टाइप करो, क्या लिखो बोर्ड पे, मैं लिख के दिखा रहा हूं आपको। पढ़ना है टोपो शीट, ठीक है, ज्योग्राफी का टोपो शीट पढ़ना है, आप लिखिए टोपो शीट और आगे लिख दीजिए बाय सर तरुण, स्पेलिंग है ना T A R U N, Tarun Rupani. कहां लिखेंगे ये सब, यूट्यूब के सर्च पे लिख दीजिएगा, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा है गूगल में भी कर लीजिए, बस यूट्यूब सर्च पे लिख दीजिए इतना। तैयार हैं, क्या कहते हैं? So thank you and love you and God bless you. मेरे सुपरस्टार्स किसी से हारने वाले नहीं है। Bye from now.